हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि पिछले वीडियो में हमने Munda shasan vyavastha से संबंधित MCQ प्रश्नों को देखा, इस वीडियो में हम नागवंशी शासन व्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण MCQ प्रश्नों को देखेंगे और साथ ही उन प्रश्नों को डिटेल से एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा हो तो आपको कोई भी प्रश्न समझने में कहीं दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए देर न करते हुए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रथम शताब्दी में मुंडाओं की राज व्यवस्था किसे हस्तांतरित हुई? प्रथम शताब्दी में मुंडाओं की राज व्यवस्था किसे हस्तांतरित हुई? तो आपको बता दें कि मुंडाओं की राज व्यवस्था प्रथम शताब्दी में 64 ईस्वी को नागवंशियों को हस्तांतरित हुई। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, नागवंशी। आपको बता दें कि 64 ईस्वी में मुंडाओं के अंतिम राजा मदरा मुंडा, मुंडाओं के अंतिम राजा मदरा मुंडा द्वारा मुंडाओं का राज व्यवस्था नागवंशियों को स्थानांतरित किया गया। नागवंशियों के प्रथम राजा बने थे फनी मुकुट राय। तो आपको ध्यान में रखना है, नागवंशियों के प्रथम राजा बने थे फनी मुकुट राय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा नागवंशियों को। अगले प्रश्न की ओर नजर डालते हैं। अगला प्रश्न है, नागवंशी राजाओं ने किसे कर वसूलने का आदेश दिया था? नागवंशी राजाओं ने किसे कर वसूलने का आदेश दिया था? तो आपको बता दें, पहला कुछ कॉन्सेप्ट पॉइंट को ध्यान में रखिएगा। जैसे कि पहरा का प्रमुख जो हुआ करता था वो मानकी हुआ करता था। पहरा का प्रमुख मानकी हुआ करता था। नागवंशी काल के दौरान मानकियों को भूइहर कहा जाने लगा। नागवंशी काल के दौरान मानकियों को भूइहर कहा जाने लगा और नागवंशी राजाओं ने मानकियों को कर वसूलने के लिए कहा और उन्हें भूइहर कहा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, भूइहर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर नजर डालते हैं। अगला प्रश्न 1616 ईस्वी में कर ना दे पाने के कारण किस राजा को ग्वालियर के किले में कैद कर दिया गया था? 1616 ईस्वी में कर ना दे पाने के कारण किस राजा को ग्वालियर के किले में कैद कर दिया गया था? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण तथ्य है। पिछला बार के JPSC प्रारंभिक परीक्षा 2016 में इससे प्रश्न पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे प्रश्न पूछने के चांस बनते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, दुर्जन साल को। दुर्जन साल को 1616 ईस्वी में कर न दे पाने के कारण जहांगीर द्वारा ग्वालियर के किले में 12 वर्षों तक कैद में रखा गया था। 6000 रुपये के 12 वर्ष के बाद 6000 रुपये सालाना वार्षिक कर देने की सहमति पर दुर्जन साल को कैद से मुक्त किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, दुर्जन साल। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम नागवंशी राजाओं से नजराना मांगा गया था? किस शासक द्वारा सर्वप्रथम नागवंशी राजाओं से नजराना मांगा गया था? तो आपको बता दें कि इस क्षेत्र में, झारखंड क्षेत्र में प्राचीन काल में बाहरी राजाओं का हस्तक्षेप नहीं हो पाया था। बाहरी राजा इस क्षेत्र में नियंत्रण नहीं कर पाए थे। अगर बात किया जाए मुगल काल में अकबर के दौरान 1585 ईस्वी के दौरान मधुकरण शाह पर अकबर का सेनापति इस क्षेत्र पर आक्रमण करता है, मधुकरण शाह को हराता है और उसे वार्षिक कर देने के लिए बाध्य करता है। तो मुगल काल के दौरान नागवंशी राजाओं से नजराना मांगा गया था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, मुगल। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन में, नागवंशी शासन व्यवस्था के प्रथम शासक कौन थे? नागवंशी शासन व्यवस्था के प्रथम शासक कौन थे? हमने डिस्कस किया फर्स्ट क्वेश्चन में कि 64 ईस्वी में मुंडाओं की शासन व्यवस्था नागवंशियों को स्थानांतरित हुई थी और इसके प्रथम शासक बने थे फनी मुकुट राय। तो इसके प्रथम शासक बने थे फनी मुकुट राय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, फनी मुकुट राय। अगला प्रश्न है, नागवंशी राजाओं द्वारा मुगल शासकों को दिया जाने वाला कर नजराना को क्या कहा जाता था? नागवंशी शासकों द्वारा मुगल शासकों को दिया जाने वाला कर नजराना क्या कहा जाता था? तो आप ध्यान में रखेंगे, जो नजराना या कर दिया जाता था, वार्षिक नजराना या कर दिया जाता था, जिसे मालगुजारी कहा जाता था। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, मालगुजारी। अगला प्रश्न है, मानकी लोगों को नागवंशी शासकों द्वारा किस नाम से जाना जाता था? मानकी लोगों को नागवंशी शासकों द्वारा किस नाम से जाना जाता था? रिपीटेड क्वेश्चन है, अभी हमने डिस्कस किया हुआ है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, भूइहर। नागवंशी काल में मानकियों को भूइहर कहा जाने लगा था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। नागवंशी काल में मानकियों को भूइहर कहा जाने लगा था। अगला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, नागवंशी शासन व्यवस्था का प्रारंभ हुआ था। नागवंशी शासन व्यवस्था का प्रारंभ हुआ था। तो नागवंशी शासन व्यवस्था का प्रारंभ 64 ईस्वी में हुआ था, यानी कि प्रथम शताब्दी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, प्रथम शताब्दी में। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, और निम्न में से किस शासन व्यवस्था के बाद नागवंशी शासन व्यवस्था की शुरुआत होती है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। निम्न में से किस शासन व्यवस्था के बाद नागवंशी शासन व्यवस्था की शुरुआत होती है? तो जैसे कि हमने बताया था कि 64 ईस्वी में मुंडाओं की शासन व्यवस्था नागवंशियों का स्थानांतरित होती है। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? डी, मुंडा शासन व्यवस्था। अगला प्रश्न है, नागवंशी शासक फनी मुकुट राय, नागवंशी शासक फनी मुकुट राय ने निम्न में से किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया था? फनी मुकुट राय ने अपनी राजधानी किस स्थान को बनाया था? तो आपको बता दें कि फनी मुकुट राय ने सुतियांबे को अपना राजधानी बनाया था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, सुतियांबे। अगला प्रश्न है, नागवंशी शासन व्यवस्था में आम जनता से कर वसूलने की जिम्मेदारी निम्न में से किसे प्रदान की गई थी? आम जनता से कर वसूलने की जिम्मेदारी किसे प्रदान की गई थी? तो आपको बता दें कि पहरा के प्रमुख मानकियों को कर वसूलने का जिम्मेदारी दी गई थी और मानकियों को नागवंशियों ने भूइहर कहा। तो काफ़ी बेसिक पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है। तो इस चैप्टर से आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नियमित मालगुजारी न देने के कारण निम्न में से किस नागवंशी शासक को मुगलों द्वारा कैद कर लिया गया था? नियमित कर मालगुजारी न देने के कारण किस नागवंशी शासक को मुगलों द्वारा कैद कर लिया गया था? तो हमने अभी डिटेल से पढ़ा कि इसका सही उत्तर हो जाएगा दुर्जन साल। 1616 ईस्वी में कर न दे पाने के कारण दुर्जन साल को कैद कर लिया गया था जहांगीर द्वारा, अब 12 वर्षों तक ग्वालियर के किले में, और 12 वर्ष के बाद 6000 रुपये वार्षिक कर की सहमति के आधार पर इसे छोड़ा गया था और इसका राज्य वापस किया गया था। तो आप 2-3 पॉइंट याद रखिएगा कि 12 वर्षों तक कैद में रखा गया था ग्वालियर के किले में जहांगीर द्वारा और नागवंशी शासक दुर्जन साल को। तो इन पॉइंट को आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस मुगल शासक ने नियमित कर न देने के कारण नागवंशी शासक दुर्जन साल को बंदी बनाने का आदेश दिया था? नागवंशी शासक दुर्जन साल को बंदी बनाने का आदेश दिया था। अभी बार बार हमने डिस्कस किया था कि जहांगीर द्वारा नागवंशी शासक दुर्जन साल को नियमित कर न देने के कारण बंदी बनाने का आदेश दिया गया था। 12 वर्षों तक इसे कैद करके ग्वालियर के किले में रखा गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, 1765 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी मिलने के पश्चात नागवंशी शासक निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी हो गए? तो आपको बता दें कि 1765 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी मिलती है। आपको बता दें कि उस समय झारखंड बिहार का हिस्सा हुआ करता था। इस प्रकार झारखंड क्षेत्र में भी अंग्रेजों का आगमन होता है। झारखंड क्षेत्र में अंग्रेजों का आगमन होने के बाद अंग्रेज इस क्षेत्र पर आधिपत्य स्थापित करने के लिए राजस्व व्यवस्था स्थापित करते हैं और राजस्व व्यवस्था स्थापित करते हैं। उसके बाद नागवंशी शासक पटना काउंसिल के प्रति उत्तरदायी हो जाते हैं। पटना काउंसिल को वार्षिक कर देने के लिए देना प्रारंभ करते हैं, तो पटना काउंसिल के प्रति उत्तरदायी हो जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, पटना काउंसिल। तो दोस्तों, हमने अभी इस चैप्टर के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि उड़ान बुक, ऑब्जेक्टिव बुक और मनीष रंजन का ऑब्जेक्टिव बुक में थे, उसे डिस्कस किया। अन्य चैप्टरों के को इस प्रकार के डिटेल एक्सप्लेनेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। और PDF तथा अन्य संबंधी मटेरियल प्राप्त करने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।